Hello everyone, welcome to Abhipsa education for excellence. तो आज लास्ट क्लास है, इसके बाद आप लोगों को कोई शिकायत नहीं होना चाहिए और मैं प्रायिकता का सिर्फ बेसिक वाला पार्ट क्लियर किया, ठीक है। देखो ध्यान से देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन। अब क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। सॉल्व, ये सॉल्यूशन करके मैं लिखा, ये सॉल्यूशन करके लिखा। बोल रहे यदि ई और एफ घटनाएं इस प्रकार है कि पी ऑफ ई, तो यहां पे लिखते हैं यार, दिया है, दिया गया, दिया गया है, दिया गया है, क्या दिया है, P of E is equal to 1/4, बहुत बढ़िया। और P of F कितना दिया हुआ है, 1/2, बेहतरीन। और पी ई और एफ, और लिखा है, और का मतलब इंटरसेक्ट होता है, मतलब यहां पे पी और का मतलब ये इंटरसेक्ट और ये एफ, ये कितना दिया हुआ है, 1/8, 1/8। तो ज्ञात कीजिए पहला ई या एफ, ठीक है। पहला क्या है, ई या एफ। पी या का मतलब होता है यूनियन एफ, ये मेरे को पहला पूछा है। दूसरा पूछा है ई नहीं और एफ नहीं, नहीं का मतलब डैश होता है। सेकंड पूछा है पी नहीं, पी नहीं का मतलब होता है ई डैश, और का मतलब होता है इंटरसेक्ट, और एफ नहीं का मतलब होता है एफ डैश। ये हम लोग को दो ठो पूछा है, प्यार से, प्यार से पूछा है, तो चलो प्यार से निकालेंगे। यही पूछा, P union E union F बोल रहे हैं, प्रायिकता पूछा है, प्रायिकता। तो इसका फॉर्मूला मैं यहाँ पे आप लोग को लिखाया मैं, तो इसका फॉर्मूला हम लोग को मालूम है, डायरेक्ट लगा रहा हूं। इसका फॉर्मूला होता है P of E plus P of F minus P of E intersect F। तो आप लोगों को पी ऑफ ई कहीं पे दिख रहा है क्या, 1/4 है sir, sir 1/4 plus P of F sir 1/2 minus P of E intersect F sir 1/8। लघुत्तम निकालूंगा, अब लघुत्तम निकालना नहीं बताऊंगा, लघुत्तम आएगा 8, लघुत्तम आएगा 8, तो यहां पे आ जाएगा। अब ये कैसा हुआ भाई, मेरे से नहीं पूछना, 9वीं क्लास के लघुत्तम निकालना, तो ये हो जाएगा ये 2 प्लस 4 माइनस 1, तो 4 और 2 6, 6 में माइनस 1 हुआ, ये 5/8, 5/8 इसका आंसर है, ठीक है। लघुत्तम निकाला, वो आपका है भैया काम। अब ये पी ई नहीं का मतलब ई डैश होता है, और का मतलब इंटरसेक्ट होता है, एफ नहीं का मतलब एफ डैश होता है, वही लिखा। अब इसका तो कैसे करें, मेरे को पी ऑफ ई मालूम है, पी ऑफ एफ मालूम है, मैं इसको बताया था कैसा लिखना, यहां कहीं पे ये इंटरसेक्ट होता है तो कैसे करके लिखना मैं आप लोग को बताया था। तो देखो इसको कैसे करके लिख सकता हूं मैं, ऐसे करके लिख सकता हूं, पी ई, ई डैश हटा के ई लिखा, इंटरसेक्ट हटा के यूनियन लिखा, एफ डैश हटा के एफ लिखा, और बाहर में डैश डाल दिया, बाहर में डैश डाल दिया। ठीक, अब इसको कैसे लिख सकता हूं डैश वाले को, याद है पी ए डैश रहता है, पी ए डैश, उसको मैं ऐसे लिख सकता हूं। मान लो ना ये मेरा ए है, मान लो ये ए है, मान लो ये ए है, मान लो ये ए है, तो क्या हो गया, पी ए डैश हो गया। इसको कैसे लिख सकता हूं, 1 माइनस पी ऑफ ए, ए क्या मैं माना ई यूनियन एफ को, तो ये हो गया 1 माइनस पी ई यूनियन F की वैल्यू अभी तो निकाला, ये देखो पी ई यूनियन एफ की वैल्यू निकाला मैं 5/8, 5/8। अब इसका भी लघुत्तम निकाल लो, इसका लघुत्तम निकालोगे तो 8 होगा, ये 8 इधर आ जाएगा, 8 माइनस 5 तो ये हो गया 3/8, ये हो गया 3/8। यार क्या गजब का कंसेप्ट है, क्या गजब का कंसेप्ट बोला मैं। तो ये हो गया पूरा, ये हो गया। अब यहां पे देखो घटना ए और बी इस प्रकार है कि पी ए दे दिया, पी बी दे दिया, पी ए और बी दे दिया, ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, ए नहीं, बी नहीं, पी ए या बी। अरे हम लोग को यार लेवल वाला दो, अभी तो हम लोग पूरा सीख गए हैं। तो हम लोग को दिया है पी ऑफ ए, दिया है करके हम लोग लिख लिए P of A 0.42, 0.42। P of B, P of B हम लोग को दिया है 0.48, 0.48, ओके। और P देखो ये A और B है ना, और का मतलब इंटरसेक्ट होता है, ये दिया है 0.16। क्लियर है क्या? ज्ञात क्या करना है, A नहीं, ओके। A नहीं का मतलब होता है, ए नहीं का मतलब होता है, सब में प्रायिकता ज्ञात करना है ना हम लोग को, प्रायिकता ज्ञात करना है। इसमें लिख लेना भाई, प्रायिकता ज्ञात करो, हम लोग को प्रायिकता ज्ञात करना है। ये पी, पी का मतलब ही प्रायिकता है। अगर प्रायिकता नहीं लिखा है ना और पी लिख दिया तो उसका मतलब प्रायिकता ही होता है, उसका मतलब प्रायिकता ही पूछ रहा है। इसको कैसे पढ़ते हैं, probability of A dash, Hindi में ए नहीं होने की प्रायिकता, इस पी का मतलब प्रायिकता ही होता है। तो ए डैश पूछा है, ए डैश को मैं ऐसे लिख सकता हूं 1 माइनस पी ऑफ ए, और पी ऑफ ए की वैल्यू मेरे को गिवन है, पी ऑफ ए की वैल्यू क्या है 0.42, 0.42, ये 0.42। तो एक में अगर 0.42 कर दिए, घटा दिए तो क्या हो जाएगा 0.58, 0.58, हाँ ठीक है 0.58। ये पी ऑफ ए डैश की वैल्यू आई, इसको ऐसे करके बंद कर दिया मैं, ये लो। अब यार ये तो मेरे से पहले निकाल दो यार। हाँ सेकंड क्या है, सेकंड मेरा है ये, सेकंड क्या है मेरा, पी बी नहीं का मतलब बी डैश, और इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ 1 माइनस पी ऑफ बी। और आपको जान के ताज्जुब होगा पी ऑफ बी दिया यार 0.48, 0.48, तो इसको अगर मैं घटा दूं एक में इतना तो ये आ जाएगा 0.52। अब ये कैसा आया मत बोलना यार, घटाने से आया। अब जोड़ घटाना थोड़ा बताऊंगा, 12वीं के हो यार, अगले साल कॉलेज जाने वाले हो, कॉलेज जाके मस्ती करोगे। ये हुआ। तीसरा क्या बोल रहा है, ए या बी, ओके या ना, या का मतलब क्या होता है, ये हुआ प्रोबेबिलिटी ए या बी, या का मतलब यूनियन होता है, A union B. A union B का फॉर्मूला मेरे को मालूम है, P of A plus P of B minus P of A intersect B। फटाक से होना चाहिए। जब आप लोग लिखने बैठो ना यार तो ऐसे हाथ का पपाना नहीं चाहिए, क्या होगा आप सोच रहे हो, अरे सोचना वोचना क्या है, इतने बार प्रैक्टिस कर डालो। आपको याद है जब आप गाड़ी चलाते हो और अचानक से गड्ढा आ जाता है ना, तो आप सोचते नहीं हो ब्रेक दबाऊं कि नहीं दबाऊं, फट से ब्रेक में हाथ चला जाता है, पांव चला जाता है। ये कैसे? क्योंकि आप इतने बार प्रैक्टिस कर लियो ना, आपको मालूम है खतरा आ रहा है ना तो ब्रेक दबाओ। आप रट के नहीं जाते हो, मैं घर से लिख लूंगा और गड्ढा आएगा तो मैं ब्रेक दबाऊंगा, ऐसे रट के नहीं जाते हो। आप बार बार इतना प्रैक्टिस करो ना, आपको मालूम है कहाँ कहाँ ब्रेक लगाना है, कहाँ हॉर्न बजाना है, कहाँ इंडिकेटर देना है। तो आप लोग इतने बार प्रैक्टिस कर लो ना कि आपको ना मतलब आपका हाथ ना फटाफट लिखते जाए, आपको मालूम हो जाए कि कब क्या होने वाला है। चलो तो ये P of A आया 0.42, ठीक है। पी ऑफ बी दिया है 0.48, ठीक है। ए इंटरसेक्ट बी दिया है 0.16, ठीक है। अब इसको मैं सॉल्व किया, मैं हाँ सॉल्व करा तो क्या हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये 50 और 90, 0.90 माइनस 0.16, तो ये कितना हो जाएगा 42, 42 और 0.8 कितना हो गया 50, 50, 90। अब इसको घटा देते हैं तो ये 80, तो 0.74 आएगा, है ना। 6 जोड़ूंगा तो 80 और 1 90, ठीक, 0.74। तो ये इसका आंसर हो गया, ये इसका आंसर हो गया। बोलो कोई दिक्कत है क्या, कोई दिक्कत है क्या? ये 0.58 आया, कोई दिक्कत नहीं। 0.52 आया, बहुत बढ़िया। इसमें 0.42 0.48, अगर इसको 2 दे दिया तो ये 50 हो गया, 50 और 4 90, गजब। और ये क्या है 0.16, गजब। 90 में ये ले लिया तो 80 हो गया और ये 74। माइंड में कैलकुलेशन कर रहा हूं मैं, अब क्या क्या कर रहा हूं। अब कई लोग को तो ऐसा लगेगा क्या क्या बड़बड़ा रहा हूं, लेकिन बड़बड़ा रहा नहीं हूं भाई, ये पूरा बताया मैं। अभी आज का लास्ट क्वेश्चन फिर क्लास खत्म, लास्ट क्वेश्चन फिर क्लास खत्म, गजब टाइप का क्वेश्चन है। और ये लास्ट क्वेश्चन क्लास खत्म, ठीक। एक पाठशाला की कक्षा 11वीं के 40% विद्यार्थी गणित पढ़ते हैं। ध्यान से अगर आप लोग देखोगे तो 40% विद्यार्थी क्या है, गणित पढ़ते हैं। ओके सर, ओके, ठीक, बहुत अच्छी बात। और 30% jeev vigyan पढ़ते हैं, 30% jeev vigyan पढ़ते हैं। कक्षा 11वीं में गणित 40% पढ़ते हैं और jeev vigyan क्या है 30% पढ़ते हैं। और कक्षा कक्षा के 10% विद्यार्थी गणित और jeev vigyan दोनों पढ़ते हैं। ये जो 10% विद्यार्थी है ना, बहुत होशियार है लग रहा है, जो गणित और jeev vigyan दोनों पढ़ते हैं, दोनों पढ़ते हैं। यदि कक्षा में एक विद्यार्थी यादृच्छिक चुना जाता है तो प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो हम लोग को प्रायिकता ज्ञात करना है, तो प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि वह गणित और jeev vigyan पढ़ता होगा। क्या बोला? वह गणित और jeev vigyan पढ़ता होगा। अब मैं आप लोग का ध्यान यहाँ पे केंद्रित करना चाह रहा हूं थोड़ा सा। यहाँ पे क्या लिखा है, गणित और, ये देखो और, गणित और, ये और को ध्यान से देखना। और का मतलब होता है यूनियन की इंटरसेक्शन, और का मतलब होता है इंटरसेक्शन। और यहाँ पे पूछा है गणित या, या का मतलब क्या होता है, या का मतलब यूनियन होता है। तो ध्यान से देखो, और जब कभी भी ऐसे प्रतिशत में बोल दे रहा है तो प्रायिकता यूज होगी। तो सॉल्यूशन में लिखा, सॉल्यूशन में लिखा, ठीक है, यहां पे मैं सॉल्यूशन लिखा, ये सॉल्यूशन बोला है 40% विद्यार्थी गणित पढ़ते हैं, 40% विद्यार्थी गणित पढ़ते हैं, 40% विद्यार्थी जो है वो हमारे गणित पढ़ते हैं, गणित पढ़ते हैं, 40% विद्यार्थी गणित पढ़ते हैं। मान लो ये जो गणित पढ़ते हैं विद्यार्थी, उसको मैं ए ले लिया, तो 40% है, 40% को मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, 40, और ये प्रतिशत को हटाने के लिए बटा 100 करते हैं, बटा 100 करते हैं। 0 से 0 कट गया तो 4/10 को मैं 0.4 लिख सकता हूं, 4/10 को मैं 0.4 लिख सकता हूं, ठीक है। अब बोल रहा है 30% विद्यार्थी, 30% विद्यार्थी जो है क्या पढ़ते हैं यार, jeev vigyan पढ़ते हैं, jeev vigyan, jeev vigyan, jeev vigyan पढ़ते हैं, jeev vigyan पढ़ते हैं। इसको मैं मान लो बी ले लिया। कितने परसेंट बोला है साहब, 30% बोला है। प्रतिशत को हटाने के लिए बटा 100 करता हूं, 0 से 0 कटाओ, 3/10 को मैं 0.3 भी लिखता हूं। अब बोल रहे हैं 10% विद्यार्थी गणित और jeev vigyan पढ़ते हैं। गणित को मैं ए लिया और इसको बी लिया। 10% विद्यार्थी क्या बोला है, गणित भी पढ़ते हैं। ध्यान से रखना, ध्यान से समझना, ठीक है। 40% जो गणित भी पढ़ते हैं, ये 0 पॉइंट, ये क्या हो गया, ये पी ऑफ ए हो गया 0.4 और ये पी ऑफ बी में निकाला 0.3।
ये बोल रहा है गणित भी पढ़ते हैं और vigyan भी पढ़ते हैं। गणित को मैं क्या लिया, ए, और का मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन। vigyan को मैं लिया बी, ए इंटरसेक्ट भी क्या दिया, 10%, तो 10% को मैं 10/100 लिखा, ये और ये काटा 1/10 को मैं 0.1 लिखा। तो यहां से P of A intersect B कितना आया, 0.1। ध्यान से देखें, अब हम लोग को प्रायिकता बताना है कि गणित या vigyan पढ़ता हो, या आ गया यार, या आ गया, कुछ मत सोचो, तो यहां पे लिख दो गणित का मतलब ए, या का मतलब यूनियन, vigyan jeev vigyan का मतलब बी, ये हम लोग को फाइंड करना है। अब इसका फॉर्मूला तो ताजा ताजा हम लोग पढ़ के आए हैं, ताजा ताजा हम लोग पढ़ के आए हैं। क्या होता है, पी ए यूनियन है ना, हाँ, P A union B is equal to होता है P of A plus P of B minus P of A intersect B। P of A की वैल्यू मेरे आंख में 0.4 दिखा, P of B की वैल्यू 0.3 दिखा और ये 0.1 दिखा। तो ये क्या हो गया, 0.4 और 0.3, अगर मैं इसको कहां पे जोड़ू, यहां पे जोड़ रहा हूं, 0.4 0.3 0.7 माइनस 0.8, तो ये आ गया 0.6 is answer. तो प्रायिकता क्या होगी, ऐसे विद्यार्थी जो गणित या jeev vigyan पढ़ते हैं उसकी प्रोबेबिलिटी होगी 0.6। तो ये मैं आप लोग को बताया, ये आप लोग को बताया। तो ये 15 क्वेश्चन है, ये मैं पूरा मस्त बताया। ये क्वेश्चन जबरदस्त था, ये क्वेश्चन जबरदस्त था, ये कंसेप्ट मैं क्लियर कराया, ये होमवर्क आप लोग को दिया मैं, ये पूरा सॉल्व करवाया। ताश वाला तो यार जबरदस्त तरीके से मैं बता दिया आप लोग को, है ना। ये होमवर्क था आप लोग का, ये होमवर्क था आप लोग का, ये तो गजब चीज है, इसको एकदम ध्यान से देखते रहना, ये तो गजब चीज है। ये आप लोग को मैं करवाया परस्पर अपवर्जी निशेष, हाँ, ये कैसे निकालते हैं इंटरसेक्शन यूनियन, ये जबरदस्त तरीके से बताया यार। हाँ, इतना जबरदस्त तरीके से और कोई को नहीं बताएगा, इतना जबरदस्त तरीके से कौन बताएगा। हाँ, जबरदस्त तरीके से बताया मैं, ठीक है। ये देखो क्या क्या बेहतरीन, अपने कॉपी में जब बनाए होगे तो क्या फील आ रही होगी नहीं आप लोग को, है ना। तो ठीक है बच्चों, तो अब हमारा सफर खत्म हुआ। आप सभी अपने exam ki taiyari बेहतरीन तरीके से करिएगा। प्रोबेबिलिटी में मैं सिर्फ बेसिक पार्ट कवर कराया, आगे आप लोग का प्यार सपोर्ट मिलता रहेगा, लाइक्स कमेंट करते रहेंगे तो मैं पूरा प्रोबेबिलिटी में आप लोगों का कंसेप्ट को एकदम क्लियर कर दूंगा, इतना भरोसा रखिए मेरे ऊपर। तो अब और इसी प्रकार का नया initiative Abhipsa education for excellence आप लोग के लिए लाते रहेगा। आप लोग कमेंट करके समय समय पे बताइएगा कि आप लोग को किस चीज़ की नीड है और हम लोग आप लोग के लिए क्या और बेहतर कर सकते हैं। ओवरऑल हमारा जो एम है ना वो एजुकेशन को अच्छा बनाना है, ठीक है, स्पेशली hindi medium के छात्र छात्राओं को, ठीक है। तो हम लोग बच्चे मिलते हैं, कुछ भी चीज़ कुछ भी आप लोग का सुझाव होगा तो कमेंट पे ज़रूर बताइएगा, अपने दोस्तों को शेयर करिए वीडियो, लाइक कमेंट करिए। तो मिलता हूं बच्चों इसी तरह के नए इनिशिएटिव के साथ, तब तक के लिए अपने पढ़ते रहिए और ऑल the best. अपने बोर्ड एग्जाम में बेहतरीन तरीके से परफॉर्म करिएगा और अच्छे नंबर लाइएगा। Best of luck. मिलता हूं अगले किसी और सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।